Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे class 11 की biology के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेकर। तो अगर यहाँ पे हम सबसे पहले आ जाएं अपनी यूनिट नंबर फर्स्ट पे, जो कि है आपका diversity in the living world, जिसके अंडर जो है आपके कुछ चैप्टर्स आते हैं, चार चैप्टर हैं, तो उनके इंपॉर्टेंट जितने भी टॉपिक हैं वो मैं आपको बता देने वाली हूँ। और अगर आप इन सारे टॉपिक्स को कर लेते हो तो आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। तो चैप्टर फर्स्ट की अगर हम बात करें कि उसमें क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो है आपका characteristic of living organism and binomial nomenclature क्या होता है, गाइज आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आ जाओ बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। वो जो चैप्टर है उसमें आपको अच्छ-, क्या, क्या चीज़ अच्छे से पढ़नी है, जो भी मोनेरा, प्रोटिस्टा एंड फंजाई की कैटेगरीज हैं, उनके स्पेशल फीचर्स जो हैं, जो काला काला जो है एनसीईआरटी में बोल्ड लेटर से लिखा हुआ है, वो आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। वायरसेस के बारे में पढ़ लेना है, प्रायोन्स एंड लाइकेन के बारे में थोड़ा सा आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। वायरस से एक क्वेश्चन आना ही आना है, तो उसको अच्छे से तैयार कर लोगे। प्लांट किंगडम वाले चैप्टर में आ जाओ तो कैरेक्टरिस्टिक पढ़ लो, रिप्रोडक्शन का मेथड जरूर पढ़ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है रिप्रोडक्शन का मेथड। लाइफ साइकिल पढ़ लो सबकी, ब्रायोफाइट्स की, टेरिडोफाइट्स की और जिम्नोस्पर्म की। और अगर कोई एक्सेप्शन है ना तो वो सारा कुछ लर्न करो, ओके। जितनी भी आपके इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको साथ में लर्न करते हो चलो। एनिमल किंगडम वाले चैप्टर पे आ जाओ तो उसमें बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन जो है वो आपको पता होना चाहिए, किस आधार पे बांटा गया है भाई, कि आपका सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा है, आपके पास सीलोम है कि नहीं है, तो ये सब कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट फीचर्स एंड एग्जाम्पल जो हैं सारे के सारे फाइला के, वो लर्न करके जाओगे। स्पेशल फीचर जो आपके एनिमल किंगडम के चैप्टर में लास्ट में एक टेबल दिया गया है, ठीक है, तो उस टेबल को अच्छे से तैयार कर लो, काफ़ी मज़ा आ जाएगा आपको। उस टेबल में स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक का एक अलग से चार्ट बना है, वो पढ़ लो। और एनिमल किंगडम में क्या करो ना कि जो काला काला लिखा है उसको ज़रूर से पढ़ लो, आपका काम हो जाएगा। अगर आपके पास कम टाइम है, आप कम, कम याद करना चाहते हैं। चैप्टर फिफ्थ में आ जाओ, मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट। तो इसमें आप कैसे तैयार करोगे, टाइप्स ऑफ प्लेसेंटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में इस साल के लिए, तो आपको ये ज़रूर कर लेना इस बार, क्योंकि यही सिर्फ सिलेबस में है तो यही ही आना है लिखवा के, ठीक है, तो यही कर लो तैयार। स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल की अगर हम बात करें तो एनिमल टिश्यू के टाइप्स के बारे में पढ़ लो, कौन कौन से टाइप्स के टिश्यूज़ होते हैं ना, मस्कुलर होते हैं, नर्वस होते हैं, एपिथेलियल होता है, कनेक्टिव होता है, इनमें से कौन सा अबंडेंट होता है, ये सब चीज़ें याद कर लो बच्चों। सेल जंक्शन से क्वेश्चन आना ही आना है, लिखवा के ले लो, तो ये जरूर अच्छे से तैयार कर लो। Different types of connective tissue के बारे में पढ़ लो कि कनेक्टिव टिश्यू कितनी टाइप्स के होते हैं, थोड़ा सा कठिन जरूर है, ठीक है, बट आपको याद हो जाएगा अगर आप याद करोगे तो। नेक्स्ट आ जाओ cell the unit of life वाले चैप्टर पे, तो सेल थ्योरी के बारे में पढ़ लो, किसने दी थी सेल थ्योरी, मॉडिफाई किसने की थी। Then prokaryotes और यूकैरियोट सेल में क्या डिफरेंस है ये पता कर लो। सेल ऑर्गेनेल उनके थोड़े थोड़े फंक्शन पता करके जाओ, क्लोरोप्लास्ट का क्या फंक्शन है, माइटोकॉन्ड्रिया का क्या फंक्शन है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का क्या फंक्शन है। बायोमोलिक्यूल वाले चैप्टर में आओ तो सारे के सारे डेफिनेशन लर्न करो, स्ट्रक्चर लर्न करो, composition of carbohydrate, protein and nucleic acid learn करोगे। जो factor affecting enzyme, enzyme activity है उसको याद करके जाओगे। क्लासिफिकेशन और नॉमेनक्लेचर ऑफ एंजाइम, ये सारा कुछ आपको करके जाना है, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनर यहीं से ही क्वेश्चन पूछेगा। Cell cycle and cell division वाले चैप्टर की बात करें तो इसमें phases of cell cycle learn करोगे, माइटोसिस एंड मियोसिस का डिटेल एक्सप्लेनेशन लर्न करके जाओगे कि कौन से फेज में क्या होता है। खासकर जो अगर बात करें मियोसिस का जो प्रोफेज फर्स्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेकाइटीन, डिप्लोटीन, डाइकाइनेसिस, वहाँ से क्वेश्चन आना ही आना है, तो वो तैयार कर लो। जो माइटोसिस और मियोसिस के बीच का मेजर डिफरेंस है और क्या बेनिफिट है माइटोसिस का और मियोसिस का, वो याद करके जाओ। Photosynthesis and in higher plant में क्या याद करोगे सुन लो, इसमें स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोप्लास्ट लर्न करके जाओ, क्या होता है ग्राना, क्या होता है थाइलेकॉइड, कहाँ होता है स्ट्रोमा, ठीक है। जेड स्कीम के बारे में पढ़ के जाओ, कैसे जेड स्कीम वर्क करती है, कैसे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर करते हैं, बॉल की तरह उछालते रहते हैं। केल्विन साइकिल के बारे में पढ़ के जाओ, केल्विन साइकिल में फर्स्ट प्राइमरी एक्सेप्टर कौन होता है, फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या होता है, है ना, कितनी बार वो साइकिल चलता है, सी फोर पाथवे क्यों होता है, किन प्लांट्स में होता है, कौन सा प्राइमरी एक्सेप्टर है, कौन सा फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट है, एटसेट्रा, सब कुछ याद कर लो। बंडल सीड सेल क्या है, क्रैंज एनाटमी क्या होती है, फैक्टर अफेक्टिंग फोटोसिंथेसिस करके जाओ, कौन सा फैक्टर सबसे ज़्यादा अफेक्ट करता है फोटोसिंथेसिस को, ठीक है, तो ये सारा कुछ करके जाओ। सी ओ टू अफेक्ट करता है, याद करके जाओ अच्छे से। रेस्पिरेशन इन प्लांट वाले चैप्टर में आओ, ग्लाइकोलिसिस का पाथवे लर्न करो, ठीक है, वो जो दस के दस स्टेप है सबको लर्न कर लो। ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल को पढ़ लो, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम कहाँ होता है, कैसे होता है, फिर कैसे आपका जो है एन ए डी एच से N A D H two कह सकते हैं, N A D H two से ए टी पी बनता है, एक N A D H two से कितना ए टी पी बनता है, एक F A D H two से कितना ए टी पी बनता है, रेस्पिरेटरी क्वेश्चन किसे कहते हैं, ये सब चीज़ें पढ़ के जाओ बच्चों, यहीं से क्वेश्चन आना है। प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में आ जाओ, effect of plant growth regulator क्या होता है, ऑक्सिन का फंक्शन, जिब्रेलिन का फंक्शन, साइटोकाइनिन का फंक्शन, इथाइलिन का, एब्सिसिक एसिड का, ये सब करके जाओ ना। लॉन्ग डे, शॉर्ट डे और डे न्यूट्रल प्लांट में क्या डिफरेंस होता है, ये अच्छे से तैयार करके जाओ। अब आ जाओ यूनिट ह्यूमन फिजियोलॉजी पे। तो फर्स्ट अगर हम बात करें breathing and exchange of gases वाले चैप्टर को लेकर, तो मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग क्या होती है वो पढ़ के जाओ। रेस्पिरेटरी वॉल्यूम क्या होता है, कैपेसिटीज क्या होती है, उनकी वैल्यूज क्या होती है, ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व किस चीज़ को दिखाता है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, जितने भी डिसऑर्डर है उसको याद करके जाओ। डिसऑर्डर आना ही आना एग्जाम में, ठीक है। जितने भी आपके ह्यूमन फिजियोलॉजी के चैप्टर हैं उनमें से एक डिसऑर्डर तो कर लिखवा के आएगा। बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन वाले चैप्टर की बात करें तो different types of blood cell को अच्छे से पढ़ के जाओ, क्या होता है erythrocyte, leucocyte, new thrombocyte, blood groups के बारे में पढ़ के जाओ, कौन सा रेसिपिएंट होता है, कौन सा you know universal donor होता है, कौन सा यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है। हार्ट का स्ट्रक्चर पढ़ के जाओ, हार्ट में कहाँ पर क्या चीज़ होती है, कॉर्डी टेंडिनी कहाँ होती है, लेफ्ट ऑरिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल, है ना, और आपका इंटर वो इंटर ऑरिकल जो सॉरी एट्रियोवेंट्रिकुलर जंक्शन वगैरह, ये सब चीज़ें लर्न करके जाओ। ईसीजी और खासकर ट्राइकोस्पिड वाल्व और बाइकोस्पिड जिसको मिट्रल वाल्व भी कहते हैं वो लर्न कर लो। ईसीजी पढ़ लो, ईसीजी का कौन सा जो है पीक किस चीज़ को शो करता है, यहाँ से क्वेश्चन आना ही आना है। डिसऑर्डर तो पढ़ोगे ही। Excretory product and their elimination वाले चैप्टर में नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर पढ़ के जाओ, उसका डायग्राम पढ़ो, यूरिन का कैसे बनता है ये पढ़ो, काउंटर करंट मैकेनिज्म का क्या ही सीन है वो पढ़ो, काउंटर करंट मैकेनिज्म से क्वेश्चन आना ही आना है। रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन को अच्छे से तैयार कर लो। लोकोमोशन एंड कोऑर्डिनेशन वाले चैप्टर की बात करें तो तीन तरह के जो मसल्स होते हैं उनके बारे में पढ़ लो। मसल्स कॉन्ट्रेक्शन का क्या मैकेनिज्म होता है, जो आपका एक्टिन होता है, मायोसिन होता है, कैसे वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करते हैं, कैसे सब कुछ होता है। टाइप्स ऑफ जॉइंट के बारे में पढ़ के जाओ, कहाँ पर कौन सा जॉइंट प्रेजेंट रहता है। नेक्स्ट चैप्टर है न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, इसमें आप करके जाओ न्यूरॉन का क्या स्ट्रक्चर होता है, नर्व इंपल्स को कैसे हम जनरेट कर सकते हैं, कंडक्शन एंड ट्रांसमिशन कैसे होता है नर्व इंपल्स का, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन क्या है, और आखिरकार ये चक्कर क्या है डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन का, ये पढ़ के जाओ। रिफ्लेक्स आर्क क्या होता है ये पढ़ लो। Mechanism of vision and hearing कैसे हम लोग देखते हैं सुनते हैं, पूरा कान का स्ट्रक्चर अच्छे से करके जाओ। केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन में आप लोग कर लो हार्मोन और उनके फंक्शन, लाइक हाइपोथैलेमस का क्या फंक्शन है, पिट्यूटरी थायराइड का क्या फंक्शन है, एडर्नल का, पैंक्रियास का, टेस्टिस का, ओवरी का, और उससे रिलेटेड जितने भी डिसीजेज हैं एसोसिएटेड विद द हार्मोन वो भी कर लो अच्छे से, ठीक है। तो अगर आप इतना सारा कुछ कर लेते हो तो आप एग्जाम में आराम से अच्छे खासे नंबर ला सकते हो बच्चों, और इतना कर ही लेना मैं तो कहूँगी। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर ही देना बच्चों प्लीज़ करके। मैंने बहुत ही मेहनत से ये सारे टॉपिक्स को निकाला है। सो, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर कर देना ताकि उनको भी बेनिफिट हो जाए, ठीक है। सब, सभी लोग अच्छे नंबर लाएंगे तभी तो खुशियाँ होंगी ना, तभी खुशियाँ बटेंगी। So guys thank you, thanks for watching my video.